स्ट्रॉबेरी चोर। एक अजीब दिखने वाले पहाड़ के ऊपर शेरीलैंड नाम का एक शहर था। चेरीज, बेरीज, स्ट्रॉबेरीज, जो भी चाहो वहाँ सब कुछ था। पर एक मिनट, स्ट्रॉबेरीज है कहाँ?
हाँ नहीं!
अरे नहीं, स्ट्रॉबेरी चोर ने सारी स्ट्रॉबेरीज चुरा ली। हमें चीफ के पास जाना होगा।
वो चीफ। चीफ को शेरीलैंड का नेता बनाया गया जब वो एक छोटा लड़का था और पता नहीं कैसे वो बहुत अमीर हो गया। इतना अमीर कि उसने अपना सिंहासन तक सोने का बना लिया था। अमीर होने के अलावा जादुई तरीके से आने के लिए भी चीफ काफी मशहूर था।
मैं आ गया, घबराओ मत शेरीस।
कुछ समझ नहीं आ रहा। हमारा पांचवा घर है जिसे स्ट्रॉबेरी चोरों ने लूटा है।
शेरी लैंड में चोरी, ये तो शर्म की बात है। पर एक चीज है जो हम इन स्ट्रॉबेरी चोर के बारे में जान गए हैं, वो डरपोक हैं। हमारे स्ट्रॉबेरीज में जादुई चिकित्सक की शक्तियां हैं, तो इसीलिए वो रात को चोरी करने आते हैं और फिर गायब हो जाते हैं। ये कैसे हो सकता है?
अरे नहीं, क्या बात कर रहे हो? सच में ऐसा?
रात को आते और चले जाते हैं।
कौन कर रहा है?
गुनाह के बारे में एक बात बताता हूँ शेरीस, हर गुनाह डर से पैदा होता है। स्ट्रॉबेरी चोर किसी चीज से डरते हैं, शायद पकड़े जाने से।
<clears throat> पर चीफ, हमारी स्ट्रॉबेरी साल भर उगती हैं और आसानी से मिलने वाली चीज भला कोई क्यों चुराएगा? और आप इतना यकीन से कैसे कह सकते हैं कि एक से ज्यादा चोर हैं?
कि क्या? नहीं, मैंने ऐसा नहीं। तुम बगीचों पर ध्यान क्यों नहीं देते ग्लिंट? मैं तुम्हारी मदद करूंगा, अपने चीफ पर भरोसा रखो।
ग्लिंट को चीफ के घर के बगीचों की देखभाल के लिए रखा गया था। उसे अपना काम पसंद था, पर उसे हमेशा चीफ पर शक रहता। हर बार जब चीफ को अपनी अमीरी के बारे में पूछा जाता, चीफ हमेशा एक ही जवाब देता।
ये मेरे माँ बाप की दौलत है जो वो मेरे लिए छोड़ गए हैं।
किसी तरह ग्लिंट को उसकी बातों पर यकीन नहीं हो रहा था, इसलिए वो हमेशा चीफ पर नजर रखता था।
<clears throat> Chief, ये लॉली शेरीलैंड के बच्चों के लिए है।
<clears throat> जानता हूं, बेशक मुझे पता है। हाँ,
कोई भी गुनाह छोटा बड़ा नहीं होता और शेरीलैंड की स्ट्रॉबेरीज को चुराना तो बिल्कुल नहीं। वो इसलिए क्योंकि यहाँ की स्ट्रॉबेरीज में जादुई चिकित्सक शक्तियां थी और वो साल भर उगती थी। शेरीलैंड अपनी जादुई स्ट्रॉबेरीज को सभी पड़ोस के शहरों में मुफ्त में देते थे, तो कोई अगर उन्हें चुरा रहा था तो इसका तुक नहीं बनता था, पर फिर भी चोरी होती रही। दूसरी तरफ ग्लिंट के पास बहुत ही बुरी खबर पहुंची जो उसने अपनी दोस्त रमोना को बताई।
चीफ ही स्ट्रॉबेरीज चुरा रहे हैं, वही है स्ट्रॉबेरी चोर।
<coughs> क्या कहा?
मैंने उन्हें चुराते हुए देखा है रमोना। मैंने उन्हें देर रात को अपने घर के बाहर से स्ट्रॉबेरीज चुराते हुए देखा है, पर मुझे समझ नहीं आ रहा आखिर क्यों। मुझे लगा कि वो पैसों के लिए किसी को बेच रहे हैं बजाय मुफ्त में देने के, जो शेरीलैंड हमेशा से करता आ रहा है। मैं हर जगह उनका पीछा करता हूँ, पर वो उन्हें बेच नहीं रहे, तो फिर वो चोरी क्यों कर रहे हैं?
रमोना को विश्वास नहीं हुआ जो उसने सुना, पर वो ग्लिंट को बचपन से जानती थी। वो इतना बड़ा झूठ नहीं बोल सकता था।
यकीन नहीं हो रहा। अगर मैं यकीन भी कर लूं, कोई और नहीं करेगा।
पता है मैं उस बारे में सोच रहा था जो उन्होंने उस दिन कहा था।
हर गुनाह डर से पैदा होता है। स्ट्रॉबेरी चोर किसी चीज से डरते हैं।
वो सही हैं, डर की वजह से हम गलत काम करते हैं। एक बार हम डर का सामना कर लें तो गलत काम करना ही नहीं पड़ेगा। हमें पता लगाना होगा कि चीफ किस बात से डर रहे हैं और ऐसा क्या है जिससे वो अपने ही शहर में चोरी करने पर मजबूर हैं।
ये कहकर ग्लिंट ने अपनी दोस्त को अलविदा कहा और वो वापस घर जा रहा था कि अचानक
मुझे जाने दो, तुम कौन हो? अरे शांत हो जाओ भाई। <coughs> ये कैसी बदबू थी?
टिंटो, क्या तुम इसे अपनी टी शर्ट में डाल कर लाए?
वैसे जल्दी में कुछ मिला नहीं। ये इसकी टी शर्ट थी। एक मिनट, अरे मैं कहाँ हूँ?
हाँ, टोमेटो लैंड में स्वागत है।
टोमेटो लैंड? सच में? <laughs> वैसे हमें टमाटर पसंद है और हम तुम्हारे बगीचे में रहते हैं, इसलिए नाम सही है। तुम हमारे बगीचे में रहते हो?
टिंटो, तुम इसे पागल कर दोगे। ग्लिंट, मैं हूँ जीना, ये है लेनी, और जो तुम्हें यहाँ लेकर आया वो है टिंटो। और हम शेरीलैंड के बगीचों के बौने हैं। जानते हो, जो तुम्हारे शहर में पिछले कुछ महीनों से जादुई तरीके से दुगने हो गए थे।
अरे हाँ, रमोना ने तुम्हें ही अपने बगीचे के पीछे देखा था।
वैसे देखा जाए तो मैं खुद चाहता था कि वो मुझे देख ले। एक अच्छी औरत है, सच में मेरा बहुत ख्याल रखती है। हाँ, बदकिस्मती से तुम्हारे चीफ के बारे में ऐसा नहीं कह सकते हैं।
क्या मतलब है तुम्हारा?
लेनी और जीना ग्लिंट को अपनी लाइब्रेरी में लेकर गए और उन्होंने उसे बताया कि बौना होना किसे कहते हैं।
हम लोगों को ठीक करते हैं, हम हमेशा से करते आ रहे हैं। हमारे भाई और बहन शेरीलैंड में सदियों से हर तरह के जख्म और बीमारियों को ठीक कर रहे हैं। सालों पहले कुछ हुआ था।
हमारी शक्तियाँ कम हो रही थीं। दुनिया भर के बगीचों के बौनों पर इसका असर हो रहा था और सब जगहों से हमें शिकायतें आ रही थीं।
फिर हमें पता चलता है कि शेरीलैंड का शहर स्ट्रॉबेरी उगा रहा था जिसमें जादुई चिकित्सक शक्तियां हैं। अजीब इत्तेफाक है ना? तुम्हारा मतलब ये हमारा बीजू है। बी क्या?
बीजू, ये एक जादुई गहना है, हमारे जादुई शक्ति का स्रोत। हमारे पूर्वजों ने इसे छुपा कर रखा था यहीं टोमेटो लैंड में।
बोनो ने ग्लिंट को बताया कि उन्होंने चीफ को आदरपूर्वक उसे लौटा देने को कहा था, पर उसकी बजाय उन्होंने बोनो को गिरफ्तार करवा दिया।
लेकिन उन्होंने एक दूसरे प्लान के बारे में सोचा। वो स्ट्रॉबेरी चुराने लगे ताकि वो इल्जाम हम पर डाल सकें।
वो चाहते हैं कि हर कोई सोचे कि तुम लोग स्ट्रॉबेरीज चोर हो, ताकि कोई भी तुम पर विश्वास ना करे जब तुम सच बताओ। यही वो छुपा रहे हैं।
वो ऐसी चीज को रखने की कोशिश कर रहे हैं जो उनकी है ही नहीं। लालच और झूठ की वजह से वो गलत काम कर रहे हैं। हम तुम्हें यहाँ लेकर आए क्योंकि तुम्हें उनके गलत इरादों के बारे में पता चल गया था। हमने सोचा तुम्हें हम पर यकीन होगा। हम किसी और पर भरोसा नहीं कर सकते।
तुम सच बोल रहे हो और वो झूठ छुपा रहे हैं। तुम्हें छुपने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारे साथ हूँ। शेरीलैंड के लोग मेरी बात मानेंगे। हम ना सिर्फ तुम्हारा बीजू वापस लाएंगे बल्कि चीफ का भी इंसाफ करेंगे।
वो दिन शेरीलैंड शहर का सबसे शानदार दिन था। शेरीज ने देखा कि किस तरह बोनो के देश के लोग उनके देश में आ रहे थे और हर जगह हवा में पोर्टल्स खुल रहे थे।
ये क्या हो रहा है?
कैसी हो मिस?
हाँ? और सभी बोने चीफ की तरफ बढ़ने लगे।
स्ट्रॉबेरीज के चोरों ने ग्लिंट को अगवा किया है, इन्हें गिरफ्तार करो।
नहीं, रुक जाओ चीफ। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि ये लोग स्ट्रॉबेरी चोर नहीं हैं, आप हैं।
हाँ? क्या बकवास कर रहे हो? जो मैंने खुद बनाया है, भला मैं उसे क्यों चुराऊंगा?
यही तो बात है, क्योंकि आपने कभी भी चिकित्सक स्ट्रॉबेरी नहीं बनाई। आपने इनका बीजू चुराया और स्ट्रॉबेरीज को जादुई बनाया। हम मांग करते हैं कि आप बोनों को उनका बीजू वापस करें।
अरे लड़के में तो बड़ा दम है। हाँ यार, मैं भी देख रहा हूँ, ये तो बड़ा
ऐसा कैसे कर सकते हैं? चीफ इतना डर गया कि एक बार फिर वो भागने लगा, पर रमोना ने उसका रास्ता रोक लिया।
तुम अपने चीफ के साथ इस तरह नहीं पेश आ सकती।
चीफ, आपने अपने ही पांव पर हथौड़ा मारा है। सच हमेशा आपको आजाद करता है चीफ।
ग्लिंट लपका और उसने चीफ के हाथ से वो गहना उठा लिया। जैसे ही वो गहना चीफ से दूर हुआ, वो अपने आप बोनो के पास चला गया।
शुक्रिया क्लिंट, हमने उम्मीद ही छोड़ दी थी।
जैसे ही बीजू वापस बोनो के पास पहुंचा, स्ट्रॉबेरीज का जादू भी पहुंच गया। पर बोनो के पास एक और प्लान था। उन्होंने शेरीज को चिकित्सा की कला सिखाई। उन्होंने सिखाया कि प्यार, हमदर्दी, सच्चाई और ममता से ही संसार में जादू बनता है। स्ट्रॉबेरीज का जादू शेरीज के अंदर से निकलने लगा।
जादू और इंसानों का देश एक बार फिर जुड़ गया कुछ अच्छा करने के लिए। जादुई शेरीज देश और शहर भर में यात्रा करते, चिकित्सा ज्ञान देते और सच्चाई और ईमानदारी का पाठ पढ़ाते। कुछ ही सालों में आसपास के शहर और देशों में चोरी पूरी तरह से बंद हो गई, क्योंकि सबने सच्चाई का मार्ग अपनाया। रही बात ग्लिंट की, उसे शेरीलैंड का चीफ बनाया गया। उसे अब भी अपने बगीचे पसंद थे और वो अपने नए और पुराने दोस्तों के संपर्क में रहता। सब खुशी खुशी रहने लगे, खैर स्ट्रॉबेरीज का मजा लेते हुए।